चैन स्वागत है आपका इंडियन डिफेंस फोर्ट्स के एक नए एपिसोड में आज हम बात करेंगे दुनिया के सबसे तेज एरक्राफ्ट के बारे में तो शुरू करते हैं टॉप टेन सुपर फास्ट एरक्राफ्ट इंदी वाड़ियों हमार टेन सुपोई का सू ट्वांटी सेवन को सेवेंटीज और एटीज के समय में सोवेती यूनियन द्वारा डेवलप्ट किया गया था इस्टोन इंजिन फाइटर येट का प्राइमरी यूज एर शुपियोरिटी मिशन में किया जाता है यह माक 2.35 की स्पीड तक पहुंच प्राइजने की केपिविल्टी रखता है नंबर नाइन पर है जर्न डाने में का एक्टर परवन एडवर्ट एक्टर परवन यह एक मल्टीपल बस टेक्टिकल फाइटर बॉम्बर था जो सूपर सोनिक स्पीड से प्लाही करने में केपिवल था यह नाइन हाइट साथ 2.5 मेक की स्पीड के साथ 4300 किलो मीटर तक पेलोट को डिलेवर कर सकने में केपिवल फाइटर बॉम्बर था नम्मर आठ पर है मेकडोनर्ड डेगलस का एक फिप्टीन इगल एक टोने एंजन आल वेदर एर शुपियोर्टी फाइटर है एक फिप्टीन के टोने एंज एरक्राफ्ट को दोनी की गती से 2.5 गुना अधिक स्पीड पर ले जा सकते हैं नम्मर 7 पर है मेकडोन का मेक 31 फॉक्साउंड माक 2.83 की टॉप स्पीड के साथ अगला फाइटर मेकडोन क्रूचिव 31 फॉक्साउंड है मेक 31 फॉक्साउंड एक रसियन विल्ड इंटर्सेप इंटरव ईरक्राफ्ट है इसे सीधे बहुत तेज हमलावार एरक को रुकने और नेस्ट करने के लिए डिजांस की गया है जैसे की इस्पाई प्लेण कोरिंको इंटर्करने के ली सपेच्ली डिजानद की अगया है नमर्शक्स पर है XV-17 वर्ड करी, XV-17 वर्ड करी शिक्स इंजन वाला एक यूनिक एर क्राफ्ट है, शिक्स इंजन मिलकर एक साथ 2,24,000 किलोग्राम के एर क्राफ्ट को मार्क 3 की विलोसिटी तक टेज कर सकते हैं, इतनी स्पीट के कारण एर क्राफ्ट का एर फ्रेम कुछ एरिया में 330 डिग्री तक करम हो जाता है इस एर्ग्राफ्ट के लिए दो रीजन के कारण एक्स्ट्रीम स्पीट की अबसकता पड़ी पहला सोवियत इंटर्शेप्टर से दूर भागने के लिए और नुकलर बाम के विस्पोर्ट से बचने के लिए इफ्ट नम्मर पर है वेल एक्स टू स्टार ब्लस्टर एक रोकेट पावर्ड सुप्डविंग रिशस एर्ग्राफ्ट है जिसे एरोडाइनमिक हीट के स्टेक्चर एफेक्ट के साथ हाई स्पीड और हाई एडिटूद पर स्टेविल्टी और कंट्रोल एफेक्टिवनेस की जाज के लिए डिजान क की गया था ताकि माक 2.0 से अधिकती से पुड़ान भरने की समय एर्ग्राफ्ट कैसा ब्यवार करता है को समझा जा सकी औरत नम्मर पर है मिकोयन का मिक 25 फॉक्स पैट मिकोयन क्रूचिफ मिक 25 एक सुपर फंस्ट इंटर्सेप्टर और रिकोनाशेंस के साथ एक गॉंबर ए क्रीजान की का गया था यह 3.2 माक की टौप सपीड के साथ हाइयड वी टूब तक प्लाइ करने में केपेवल था हलाकि इसकी टौप कर प्लाइ करने से इसके इन्यन बलाष्ट हो सकते थे इसलिए से इसकी टौप स्पीड कभी नहीं उडाया गया नम्मर ठीप रहे लोक्ए हुए इसमें तीन एड़ार्टीयर मिशाल लगी होती है यह लगवाग ऐसा सेबीन बिल्यक बर्जय उसा डेखता है ऐसा सब इन परजियां से दिखने का कौरान यह था कि ऐसा सेबीन वाई यह फ्ट वा आधा रहता है मतलब ऐसा सेविंटीवन वाई अप्टॉल्ब जैसा देखता है केवल तेन ही वाई अप्टॉल्ब का निर्मार किया गया था साथ ही हाई स्पीड हाई एटिट्यूड और पिगर इंटर्शेप्टर की रिकॉर्ड भी इसके पास हैं नमर्टू पर है लोखेट ऐसा सेविंट सेविंटीवन ब्लेकबर्ड है 1966 में इसकी शुरूवात के बाद इसका उप्यों यूएस एर्पोस और नासा द्वारा किया गया स्सेविंटीवन का यूज रिकोनासेंस और एक्सपेरिमेंटर रिसर्च के लिए किया गया एसा सेविंटीवन की 32 यूनिट बना गए थे इसमें स्टेल्ट टेकनोजी का भी यूज किया गया था SR-71 अपनी सांदार स्पीट के कारण इंटरसेप्ट और सर्फेस टू इयर मिसाल को पीछे छोड़ सकता था SR-71 को लॉंग रेंज स्टेजिक रेकोनासेंस एयरक्राफ्ट के रूम में विख्षित किया गया था जो मांक 3.2 से अधेक स्पीड के साथ 85,000 के एटिट्यूट पर फ्लाइ करने में केबल था नम्मर वन पर है नॉर्थ अमेरिकन एक्स फिप्टीन एक्स फिप्टीन मोस्ट फास्टेड एयरक्राफ्ट है इस एयरक्राफ्ट के पास सबसे तेज गती से फ्लाइ करने का वर्ल रेकोर्ड है इसकी अधिक्तम स्पीड 6.17 में लगबक 7,200 किलो मीटर परती गंटा है जो इसे 3 अक्टूबर 1967 को प्राफ्ट हुई थी एक्स फिप्टीन एक रोकेट थ्रस्टर का यूज़ करता है जिससे यह 100 किलो मीटर से अधिक उचाई तक पहुचने में केपबल है जो कि एक वर्ल रेकोर्ड है अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए सस्क्राइब दीजिए और कमेंट में जरूर झाल